Good morning students. How are you? I hope you are fit and fine at your home and doing your homework regularly and properly. Students, social and pol- political life, chapter first, second, third, fourth, fifth हम कंप्लीट कर चुके हैं। उम्मीद है आपने वीडियो को ध्यान से सुना होगा और लेसन को समझा होगा। Today we start now chapter six. Chapter six is understanding media. आप जैसे न्यूज़पेपर, टीवी देखते हैं, न्यूज़पेपर को रीड करते हैं, तो न्यूज़पेपर के अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप एडवर्टाइजमेंट को देखते हैं और टीवी पर आप न्यूज़ देखते हैं या अदर प्रोग्राम देखते हैं तो टीवी पर भी हम अलग अलग वेरियस टाइप के एडवर्टाइजमेंट देखते हैं। ये पिक्चर आप जो देख रहे हैं ये हमारे मीडिया से रिलेटेड है, यानी कि पिछले ट्वेंटी थर्टी ईयर्स में जो बदलाव आया हमारे मीडिया के जो माध्यम हैं उनमें, वो कैसे नई नई टेक्नोलॉजी का यूज़ करके हमने बदलाव किया है। तो आज हम अंडरस्टैंडिंग मीडिया में इसी के बारे में रीड करेंगे कि जो मीडिया के साधन हैं वो किस प्रकार काम करते हैं, किस प्रकार हमारे लिए जो थिंग्स हैं उनको यूज़फुल बनाते हैं या उनके बारे में हमें ज़्यादा जानकारी देते हैं। तो हम अब लेसन सिक्स को रीड करने जा रहे हैं। ध्यान से वीडियो को सुनना है और लेसन को समझना है। अंडरस्टैंडिंग मीडिया, मीडिया की समझ या संचार के माध्यमों की समझ। What is your favourite TV program? आपका जो टीवी प्रोग्राम है कौन सा सबसे फेवरेट है? What do you like listening to on the radio? आप रेडियो पर क्या सुनना पसंद करते हैं? विच न्यूज़पेपर और magazine do you usually read? कौन सा न्यूज़पेपर या जो मैगजीन है, पत्रिकाएं हैं, आप वो पढ़ना पसंद करते हैं? क्योंकि घर पर अलग अलग घरों पर अलग अलग न्यूज़पेपर मंगवाए जाते हैं। Do you surf the internet and what have you found most useful about? क्या आप इंटरनेट का यूज़ कर रहे हैं तो आपके लिए उनमें से जो सबसे उपयोगी यूज यूज़फुल है वो क्या है? इंटरनेट ज़्यादा यूज़फुल है, टीवी ज़्यादा यूज़फुल है, रेडियो ज़्यादा यूज़फुल है, न्यूज़पेपर ज़्यादा यूज़फुल है या मैगजीन? तो इन सब में से टीवी से, रेडियो से, न्यूज़पेपर से, मैगजीन से और इंटरनेट से, इन सब में से यूज़फुल आपको बताना कौन सा अच्छा लगता है। तो मोस्टली न्यू टेक्नोलॉजी के कारण इंटरनेट ही सबसे ज़्यादा इफेक्ट आजकल के बच्चों पर डाल रहा है। Did you know that there is one word that is often used to collectively refer to the radio, TV, newspaper internet, several other form of the communication. जो विचारों को आदान प्रदान करने या संचार के जो अलग अलग साधन हैं, रेडियो, टीवी, न्यूज़पेपर, इंटरनेट, इन सभी के लिए एक ही वर्ड यूज किया जाता है जिसे हम बोलते हैं मीडिया। कौन सा वर्ड है वो? मीडिया। संचार जिसको हम बोलते हैं वो टीवी के द्वारा भी कर सकते हैं, न्यूज़पेपर से भी, इंटरनेट से भी, एंड अदर दूसरे जो कम्युनिकेशंस के फॉर्म्स हैं उनके द्वारा हम बातचीत कर सकते हैं, अपने मैसेज को सेंड कर सकते हैं, अपने रिपोर्ट, अपने रिकॉर्ड सब हम सेंड कर सकते हैं। तो वो कौन सा वर्ड है जिसके लिए हम यूज़ कर रहे हैं? Media. In this chapter you will read, हम पढ़ेंगे मोर अबाउट द मीडिया के बारे में ज़्यादा के ज़्यादा। You will find out what is the required to make it work. तो आपको पता लगाना है कि जो मीडिया है ये कैसे कार्य करता है, कैसे इसके प्रयोग में लाया जाता है। And as well as the ways in which the media affect our daily life. कौन से तरीके हैं जो मीडिया के हमारी डेली लाइफ को प्रभावित करते हैं। Can you think of one thing that you have learn from the media this week. क्या आप सोच सकते हैं कि इस वीक, यानी जो लास्ट वीक है या ये वीक जो चल रहा है मंडे से सैटरडे तक, आपने इस वीक में इंटरनेट के द्वारा क्या सीखा? क्योंकि बेटा इंटरनेट पर आप जो देखते हैं, इंटरनेट से इंटरटेनमेंट की चीज़ें बहुत सारी आती हैं, एजुकेशन से रिलेटेड बहुत सारी, क्रिएटिविटी से रिलेटेड भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं। तो आपको ये सोचना है कि जो लास्ट वीक है, आपने इस लास्ट वीक में आपने क्या सीखा, तो मेन जो सीखा उसके बारे में सोचो। ये नहीं कि हम पूरा दिन मोबाइल यूज़ करते रहे, टीवी पर देखते रहे, लेकिन काम की चीज़ कुछ नहीं देखी, उसे सीखा कुछ नहीं। तो जो भी चीज़ हम यूज़ कर रहे हैं, प्रयोग कर रहे हैं, उसे हम कोशिश करें कि कुछ ना कुछ नया सीखने को मिले। तो आज हम ये मीडिया के बारे में डिटेल से रीड करेंगे। Everything ringing from the stall at the local fair to the program that you see on TV can be called media. यानी कि जैसे हम गांव के अंदर जो पहले ओल्ड टाइम में फेयर लगते थे, मेले लगते थे, मेले की जो लोकल स्टॉल लगती थी, दुकानें लगती थी, वहाँ पर जो चीज़ें हम देखते थे वो चीज़ें भी मीडिया में आती हैं। एंड जो प्रोग्राम हम टीवी पर देखते हैं वो चीज़ें भी हमारी क्या हैं, मीडिया में इंक्लूड्स हैं। Can be called media. इन सब चीज़ों को, जिन चीज़ों से हमें नॉलेज मिलती है, जिनसे हमारा कुछ जो बात हमारे लिए यूज़फुल होती है, वो हमारा क्या है, मीडिया के थ्रू इंक्लूड किया, मीडिया में इंक्लूड किया जाता है। Media is a plural from form of the word medium. तो यहाँ ध्यान देना बेटा, जो मीडिया वर्ड है वो किसके प्लूरल वर्ड के रूप में यूज किया जा रहा है, मीडियम। मीडियम मीन्स माध्यम, मीडियम मीन्स माध्यम। मीडिया वर्ड अंग्रेजी जो वर्ड है मीडियम, उसका प्लूरल वर्ड है। इसका मीनिंग है कम्युनिकेट इन सोसाइटी, समाज के अंदर संचार करना, आदान प्रदान करना। Because media refer to all mean of communication, media के अंदर जो कम्युनिकेशन के जितने भी साधन हैं उन सबको रेफर करता है। Everything ranging from one a phone call, इसमें हम प्रत्येक चीज़ को इंक्लूड करते हैं, जैसे एक फ़ोन कॉल से लेते हैं, इवनिंग न्यूज़ और टीवी पर हम देखते हैं, कैन बी कॉल्ड मीडिया। तो जो चीज़ हम टीवी पर देखते हैं, रेडियो पर सुनते हैं, फ़ोन में देखते हैं, इंटरनेट से हमें जो पता चलती है, these are the media. TV, radio and newspaper are a form of media. ये सब इसके फॉर्म हैं, अलग अलग प्रकार टाइप्स हैं, मीडियम्स हैं। रीचेज मिलियन ऑफ पीपल्स, यानी कि करोड़ों लोगों तक जो इंफॉर्मेशन पहुंचाते हैं वो क्या है, हमारे मीडिया है। और the masses across the world, ज़्यादा जनसंख्या के पास पहुंचना इंफॉर्मेशन का, या पूरे वर्ल्ड के अंदर पहुंचना, या वर्ल्ड के बाहर यानी दूसरे देशों अदर कंट्री के पास इंफॉर्मेशन का सेंड करना भी क्या कहलाता है, मास मीडिया। तो यहाँ हमने पहला word media, second word mass media. तो ये मीडिया का मतलब हमारे आसपास जो इन्फॉर्मेशन हम हमें मिलती है मीडिया, जो हमें अदर कंट्री की दूसरे देशों की जो इन्फॉर्मेशन हमें मिलती है उसको बोलते हैं मास मीडिया। यानी कि ज़्यादा दूर तक हम अपने इंफॉर्मेशन को भेज सकते हैं या दूसरे देशों की इंफॉर्मेशन को हम प्राप्त कर सकते हैं, इसको बोलते हैं मास मीडिया। तो यहाँ थ्री जो शॉर्ट क्वेश्चन है वहाँ हमने देखे कि जो मीडिया वर्ड है किस वर्ड का प्लूरल है और जो मास मीडिया क्या है या मीडिया क्या है। Okay students, media and technology, यानी कि विदाउट टेक्नोलॉजी के हम मीडिया की इमेज भी नहीं कर सकते, कल्पना भी नहीं कर सकते। New it would probably be difficult for you image your life without the media. शायद आपको भी इन बिना मीडिया के अपनी लाइफ की कल्पना करना कठिन है, यानी कि हम सोच भी नहीं सकते कि अगर आज टीवी ना हो, न्यूज़पेपर ना हो, मोबाइल ना हो, मोबाइल पे एंटरटेन के लिए जो हम शो देखते हैं या एंटरटेन के लिए सॉन्ग वगैरह सुनते हैं, अगर ये नहीं हो तो हम अपनी लाइफ का कल्पना भी नहीं कर सकते। But cable television, the widespread use of the internet is the recent phenomena. लेकिन जो टेलीविज़न की केबल की तारों के द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा फैलाया जा रहा है या जो एट प्रेजेंट टाइम में इंटरनेट का ज़्यादा प्रयोग फैलता जा रहा है, तो ये जो हमारी लाइफ को ज़्यादा इफेक्टेड कर रहे हैं। These have been around for less than twenty years. ये लगभग पिछले कुछ ट्वेंटी या थर्टी ईयर्स से ही ज़्यादा यूज होने लगा है, उससे पहले टीवी वगैरह कम ही थे। The technology that mass media use keep changing. तो जो मास मीडिया का प्रतिदिन प्रयोग बढ़ रहा है तो उसने हमारी दुनिया को बदल दिया है। जो नई नई टेक्नोलॉजी है उसका प्रयोग करने से मास मीडिया के द्वारा जो बदलाव आ रहा है दुनिया के अंदर, वो तेज़ गति से बदल रहा है। तो यहाँ देखेंगे हम जो फर्स्ट प्रिंटिंग प्रेस थी गुटनबर्ग के द्वारा, जो अगर पूछा जाए तो फर्स्ट प्रिंटिंग प्रेस गुटनबर्ग के द्वारा चलाई गई थी। उसने जो फर्स्ट पेपर था वो बाइबल का फर्स्ट पेपर छापा था। जो बाइबल ईसाइयों की बुक है उसका फर्स्ट पेपर उनके द्वारा प्रिंट किया गया था। तो ये ध्यान देना है। Newspaper, television and radio can reach million of people because they use certain technique. जो इंफॉर्मेशन रेडियो से, टीवी से या न्यूज़पेपर से लाखों लोगों तक, करोड़ों लोगों तक पहुंचती है, तो वो किसके कारण है? हम टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रहे हैं, तकनीकी का यूज़ कर रहे हैं। We also tend to discuss newspaper and magazines as the print media. जो न्यूज़पेपर हमारे पास आता है या मैगजीन पत्रिकाएं हमारे पास आती हैं तो वो इंक्लूड की जाती है प्रिंट मीडिया में, यानी कि छपाई संचार में, जिसको हम छापा खाना भी बोल सकते हैं, छप कर जो हमारे पास आती हैं। टीवी और रेडियो को इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया, जैसे टीवी, रेडियो, मोबाइल है, लैपटॉप है, these are the electronic media. Why do you think newspaper are called print? तो अब आपको सोचना चाहिए कि न्यूज़पेपर को प्रिंट मीडिया क्यों बोला गया है, क्यों कहा गया है। एज you read further, जैसे आगे हम इसके बारे में रीड करेंगे, you will find that this naming is related the different technology. तो इससे संबंधित जो अलग प्रकार की टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया गया है उसके आधार पर इसका नाम प्रिंट मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रखा गया है। The following photograph will give you a sense of the ways in which technology that mass media uses has changed over the year and continue to change. तो इस प्रकार पिछले कुछ सालों से जो मीडिया का है उसके ज़्यादा टेक्नोलॉजी के यूज़ करने से हमारा जो समाज है या हमारी जो दुनिया है वो किस प्रकार तेज़ी से बदली है और किस प्रकार लगातार बदलती जा रही है। तो ये किसका प्रयोग है? नई टेक्नोलॉजी के प्रयोग करने से हमारी लाइफ या हमारी जो आसपास की दुनिया वो चेंज होती जा रही है। चेंजिंग टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी के बदलने से, मशीनों के प्रयोग से, and making technology more modern, और जो टेक्नोलॉजी हम यूज़ करें उसको ज़्यादा अत्याधुनिक रूप से यूज़ करना, अत्याधुनिक मशीनों का, तकनीकों का यूज़ करना, help media to reach more people. तो जो इंफॉर्मेशन है, जो संचार के, के द्वारा इंफॉर्मेशन दी जाती है, जानकारी दी जाती है, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाई जाए। ये किसका प्रयोग करते हैं? मॉडर्न टेक्नोलॉजी के प्रयोग से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाई जाने की कोशिश की जाती है। It also improve the quality of the sound.
न्यू जो टेक्नोलॉजी है उसके यूज से जो आवाज़ की क्वालिटी है उसमें इम्प्रूव किया गया है। पहले जो टीवी पे शो थे आते थे या रेडियो पर जो आवाज़ होती थी वो इतनी क्लियर नहीं होती थी, लेकिन आज के जो टेक्निकल यूज किया जा रहा है, मॉडर्न टेक्निक टेक्निकल यूज किया जा रहा है, उसमें क्वालिटी ऑफ साउंड इम्प्रूव की गई है। इमेज that you see, जो पिक्चर आप देखते हैं टीवी पर, तस्वीरें देखते हैं, वो भी साफ दिखाई देती है। But technology does more than this. ये सब किसका यूज किया जा रहा है? तकनीकी का यूज किया जा रहा है। It also change the ways in which we think about our life. इसने हमारे जो लाइफ है उसके बारे में सोचने के जो तरीके हैं वो भी बदल दिए हैं। For example, today it is quite difficult for us to think our life without television. आज के टाइम पे अगर हम सोचें बिना टेलीविज़न के अपनी लाइफ को स्पेंड करें तो यह पॉसिबल नहीं है। तो मैं, मतलब आज के टाइम में बिना टीवी के अपनी लाइफ के बारे में सोचना सही नहीं है। टेलीविज़न तो फिर भी कुछ पुरानी बात है, अगर आज हम मोबाइल के बिना अपने जीवन की कल्पना करें तो ये सही नहीं लग रहा। Television had enabled us to think our self as member of the larger global world. इस प्रकार जो टेलीविज़न है वो हमारे लिए हमारे लिए विश्व समाज का एक सदस्य समझना हो गया, यानी हम अपने आप को टेलीविज़न के माध्यम से ग्लोबल वर्ल्ड का एक मेंबर मानना समझना शुरू करते हैं, क्योंकि हम वर्ल्ड के बारे में जानकारी पता कर लेते हैं। यूनाइटेड स्टेट नेशन में क्या हो रहा है, जापान में क्या हो रहा है, चाइना में क्या हो रहा है, रसिया में क्या हो रहा है, ऑस्ट्रेलिया में क्या हो रहा है, तो अलग अलग देशों की जानकारी हमें न्यूज़पेपर के माध्यम से या न्यूज़ चैनल के माध्यम से हमें मिल रही है। तो हमें ऐसा लग रहा है कि हम ग्लोबल वर्ल्ड यानी पूरे विश्व का एक सदस्य बन गए हैं। टेलीविज़न इवेंट ट्रेवल यूज, जो टेलीविज़न की पिक्चर हैं वो हम जो देखते हैं उसके द्वारा distance through satellite and cable, जो हम पिक्चर देखते हैं वो किसके माध्यम से देख पाते हैं? सैटेलाइट से और केबल के माध्यम से। अगर सैटेलाइट और केबल नहीं होते तो शायद हम तस्वीरों को नहीं देख सकते। This allow us to view news and entertainment channel from other part of the world. इस सैटेलाइट्स की मदद से हम न्यूज़ हैं जो और जो एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट चैनल्स हैं अदर वर्ल्ड के दूसरे हिस्सों के, उनको भी हम अपने टीवी पर देख पाते हैं। Most of the cartoons that you see on television, जो कार्टून आप अपने टेलीविज़न पर देख पा रहे हैं mostly from Japan, Japan country के द्वारा बनाए गए हैं या यूनाइटेड स्टेट कंट्री के द्वारा बनाए गए हैं। You can now we sitting in Chennai, अब हम अब जैसे अब चेन्नई शहर में बैठे हैं या जम्मू कश्मीर के किसी शहर में बैठे हैं तो can see image of a storm that has hit the coast of the Florida United State. कोई तूफान है जो यूनाइटेड स्टेट के फ्लोरिडा तट से टकराया है, उसके बारे की में जो पिक्चर हमें दिखाई दे रही है वो हम चेन्नई में बैठकर देख सकते हैं। जैसे एट प्रेजेंट हमने कोरोना से रिलेटेड जितनी भी डाटा हमें मिल रहा है, यूनाइटेड स्टेट में इतने लोग इन्फेक्टेड हैं, चाइना के अंदर इतने हैं, ये अदर कंट्री के अंदर इतने, ये सब जो न्यूज़ हमें प्रोवाइड की जा रही है वो किसकी मदद से? सैटेलाइट की मदद से। अदर कंट्री की इंफॉर्मेशन भी हमें मिल रही है, वो किसके माध्यम से हमें? न्यूज़ चैनल के माध्यम से, न्यू टेक्नोलॉजी के प्रयोग से। तो ये हमें अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा बेटा। ये जो हम साइड में देख रहे हैं विद इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर, ये जो टाइपराइटर है जिसे हम टाइपिंग करते थे स्टार्टिंग में, journalism underwent a sea change in 1940। 1940 के बाद बहुत सारे बदलाव इसमें आ चुके हैं। मीडिया एंड मनी, तो यहाँ देखिए बेटा, ये जो हम टीवी देख रहे हैं साइड में, ये जो इन्वेंशन किया था टीवी का, ये है जॉन एल बियर्ड, जिसके द्वारा टीवी का आविष्कार किया गया था। सबसे पहले टीवी बनाया था जॉन एल बेयर्ड के द्वारा बनाया गया था। Okay students, media and money, media को चलाने के लिए पैसा कैसे लगता है या पैसे का उपयोग कैसे होता है, इसके बारे में हम रीड करेंगे। द डिफरेंट टेक्नोलॉजी, अलग अलग टेक्नोलॉजी के यूज से that mass media use are expensive. Mass media क्या है, संचार के जो साधन वो हमारे महँगे होते जा रहे हैं, खर्चीले होते जा रहे हैं। Just think about the TV studio, अगर आप सिर्फ टीवी स्टूडियो के बारे में सोचेंगे, in which news reader city, जहाँ पर न्यूज़ बोलने वाला जो न्यूज़ हमें सुना रहा है वो बैठा है, इट हैज़ लाइट्स, वहाँ पर लाइट्स भी लगी हैं, कैमरा भी लगा है, साउंड रिकॉर्डर भी लगा है, ट्रांसमीटर, ट्रांसमिशन सैटेलाइट भी है, यानी कि वहाँ से न्यूज़ को भेजने वाला ट्रांसमिशन सैटेलाइट भी लगा। तो इन सब टेक्नोलॉजी के लिए किसका यूज़ किया जा रहा है? पैसे का यूज़ किया जा रहा है। All of which cost a lot of money, जिस पे बहुत ज़्यादा पैसा लगता है या लागत लगती है। इन ए न्यूज़ स्टूडियो, हम अब किसी न्यूज़ स्टूडियो में जाते हैं, it not only the news reader, सिर्फ एक न्यूज़ रीडर की ज़रूरत नहीं होती, वो need to be a paid, उसको भी पैसा देना पड़ता है, but also a number of other people, जो दूसरे बहुत सारे आदमी हैं, व्यक्ति हैं जो मदद करते हैं, वो help put the broadcast together, वो सब न्यूज़ को ब्रॉडकास्ट करने में मदद कर रहे हैं। This includes those who look after the camera, इसमें कौन कौन शामिल होते हैं, जो कैमरे को संभालता है, लाइट्स को संभालता है, जैसे हमने ऊपर बताया camera, light, sound record, sound recorder, ये सब पैसे से लगाए जाते हैं। As you read earlier the technology that mass media use keep changing and so a lot of money is spend on getting the latest technology. इस प्रकार अगर आप पुराने जो मीडिया के साधन थे उनको बदल कर हम जिस प्रकार नए नए टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रहे हैं तो उसमें हमें लॉट ऑफ मनी का स्पेंड करनी पड़ती है, ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ता है। बदलते समय के साथ नई नई टेक्नोलॉजी का प्रयोग करना है तो उस पर पैसा लगाना पड़ता है। गेटिंग और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, ज़्यादा अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी तकनीक का प्रयोग करने के लिए ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ता है। ड्यू टू these cost, इस पैसे की लागत से the mass media need a great deal of money. तो जो मास मीडिया जन संचार का जो साधन, उनके लिए ज़्यादा पैसे की ज़रूरत होगी। एज ए रिजल्ट, इसके परिणाम स्वरूप मोस्ट टेलीविज़न चैनल, जो ज़्यादातर टेलीविज़न के चैनल हैं या न्यूज़पेपर हैं, are part a big business house, जो बड़े व्यापारियों का एक हिस्सा बन चुके हैं। जो बड़े बड़े ट्रेडर्स हैं, बिजनेसमैन हैं, वो इस पे पैसा लगाते हैं। तो इस प्रकार पैसा कहाँ से आता है? मास मीडिया के पास, जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं उनके द्वारा पैसा लगाया जाता है। Mass media is constantly thinking of way to make money. तो जो मास मीडिया का प्रयोग किया जा रहा है तो उसमें पैसा लगाया है तो पैसा अर्निंग करने के तरीके भी सोचे जाएँगे, पैसा कमाने के भी तरीके। तो जो सोचना जाता है वो पैसा कमाने के तरीके सोचा जाता है, निरंतर पैसा कमाने के जो तरीके हैं उनके बारे में सोचा जाता है। One way in which the mass media earn money is by the advertisement, advertising different thing like cars. जैसे कि आप टीवी पर देखते हैं कि अलग-अलग एडवर्टाइजमेंट दिखाए जाते हैं, विज्ञापन दिखाए जाते हैं, लाइक कार एडवर्टाइजमेंट्स, कौन सी कार अच्छी है, कितनी उसकी रेस है, इसकी सारी जो क्वालिटीज़ है वो बताई जाती हैं एडवर्टाइजमेंट के अंदर। चॉकलेट्स के बारे में बताया जाता है, क्लोथ्स के बारे में, मोबाइल के बारे में, एक्सेट्रा। तो ये सब चीज़ें हैं जिनके हम हमें जिनकी जानकारी एडवर्टाइजमेंट के द्वारा मिलती है। You must have notice the number of the advertisement that you have you see while watching your favourite television show. जब आप टीवी पर कोई अपना फेवरेट शो देख रहे हैं, मूवी देख रहे हैं या कोई कार्टून देख रहे हैं, तो उस टाइम पर आपको अलग-अलग एडवर्टाइजमेंट भी देखने को मिलते हैं। While watching a cricket match on TV, जब आप क्रिकेट का मैच टीवी पर देख रहे हैं तो the same same advertisement are shown repeatedly between each over. प्रत्येक ओवर के बाद, हर ओवर के बाद बार बार वही जो एडवर्टाइजमेंट है, जो विज्ञापन, उनको रिपीट कर किया जाता है, बार बार वही एडवर्टाइजमेंट रिपीट किए जाते हैं। एंड क्यों often watching the same image, बार बार उसी पिक्चर को, उसी तस्वीर को आप बार बार देखेंगे तो आपके दिमाग में उसके बारे में छाप रहेगी। As you will say read in the following chapter, इसके बारे में हम अगले वाले चैप्टर के अंदर रीड करेंगे। Advertisements are repeated in the hope, advertisement को इस होप से, इस आशा से, इस उम्मीद से रिपीट किया जाता है कि you will go out, जैसे ही आप बाहर जाओगे मैच देखकर, बाय what is advertise, उस चीज़ को खरीदने की कोशिश करेंगे जो आपने विज्ञापन में देखी थी, जो आपने विज्ञापन में देखी थी उस वस्तु को खरीदने की आपके दिल के अंदर लालसा होगी, इच्छा होगी।
ये जो दिखाया गया है the cost of the advertisements, जो कीमत होती है एक एडवर्टाइजमेंट को दिखाने की टीवी चैनल पर वन थाउजेंड से वन लाख पर टेन सेकेंड्स, हज़ार रुपये से लेकर वन लाख तक टेन सेकेंड की जो क्या दिखाई जाती है एडवर्टाइजमेंट दिखाई जाती है, उसकी कॉस्ट वन थाउजेंड से लेकर वन लाख रुपए तक होती है। डिपेंड करती है पॉपुलरिटी चैनल्स और समय, यानी कि किस समय पर आप दिखा रहे हो और कौन से चैनल पर आप दिखा रहे होते हैं, ये डिपेंड उस पर होता है। Okay students, media and democracy. In a democracy, in a democracy media plays a very important role in providing news and discuss event taking place in the country and the world. लोकतंत्र में मीडिया एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। क्या प्रोवाइड कराने में? न्यूज़ प्रोवाइड कराने में, लोगों को न्यूज़ देने में, और जो घटनाएँ हो रही हैं उस पर डिस्कस करने में। देश के अंदर जो घटनाएँ हो रही हैं उन पर डिस्कस किया जाता है, या पूरे वर्ल्ड के अंदर जो घटना हो रही है उन पर डिस्कस किया जाता है। ये सब जो जानकारी है, जो इन्फॉर्मेशन है, वो हमें कहाँ से मिल रही है? मीडिया से मिल रही है। It is on the basis of the information that citizen can, तो इन्हीं इंफॉर्मेशन, इन्हीं सूचनाओं के आधार पर एक नागरिक के द्वारा अपनी सरकार के बारे में आइडियाज़ लगाए जाते हैं, विचार किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर लर्न how governments work, नागरिकों को पता चलता है कि गवर्नमेंट्स कार्य कैसे करती है। And often if they wish to, अगर प्राय उनकी इच्छा होती है, they can take action on the basis of these news. अगर सरकार कोई गलत कार्य कर रही है, कोई सही कार्य नहीं कर रही है, तो इन न्यूज़ के आधार पर ही जो सिटीजन है वो क्या है, कार्यवाही कर सकते हैं। Some of the ways in which they can do this is by writing letter. तो कुछ ऐसे तरीके हैं जो न्यूज़पेपर के आधार पर वो सबसे पहले राइटिंग लेटर, एक पत्र लिख सकते हैं कंसर्न मिनिस्टर, उस डिपार्टमेंट से रिलेटेड मंत्री को, यानी कि जिस डिपार्टमेंट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, कठिनाई है नागरिकों को, उस डिपार्टमेंट के मिनिस्टर को। जैसे अगर एजुकेशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो एजुकेशन, एजुकेशन से रिलेटेड मिनिस्टर को क्या किया, किया जाता है, लेटर लिखा जाता है। अगर हमें हेल्थ से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो हम हेल्थ मिनिस्टर के पास क्या लिखेंगे, लेटर लिखेंगे। तो ये जनता इंफॉर्मेशन कहाँ से मिलती है, मीडिया से, न्यूज़पेपर से, न्यूज़ चैनल से। उन्हीं न्यूज़ के आधार पर नागरिकों के द्वारा कई बार लेटर लिखा जाता है कि आप जो कार्य कर रहे हैं वो सही नहीं कर रहे हैं, या ऑर्गेनाइज पब्लिक प्रोटेस्ट, या जनता उसका विरोध करती है। स्टार्टिंग ए सिग्नेचर कैंपेन, एक हस्ताक्षर अभियान शुरू करके जनता के द्वारा सरकार का विरोध किया जाता है। Asking the government to rethink its programme, और कहा जाता है गवर्नमेंट को, सरकार को कहा जाता है कि दोबारा इस प्रोग्राम पर सोचा जाए। जो प्रोग्राम, जो कार्यक्रम, जो आपने नागरिकों के लिए लागू किया है, उस प्रोग्राम को दोबारा सोचने के लिए मजबूर कर सकती है। कौन? जनता। Given the role that media play in providing information, जो मीडिया के द्वारा भूमिका निभाई जा रही है लोगों तक सूचना भेजने की, it is important that information be balanced. तो इस प्रकार की सूचनाओं का बैलेंस बनाकर रखना बहुत ज़रूरी है, महत्वपूर्ण है। अगर बैलेंस नहीं होगा तो जनता क्या हो जाएगी, ज़्यादा भड़क जाएगी। Let's understand what we means by a balance media report by reading two various version of same news event given on the next page. तो अगले पेज पर जो दो घटनाएँ के बारे में हम, घटना एक ही है लेकिन दो अलग-अलग न्यूज़पेपर के द्वारा उसको अलग-अलग ढंग से छापा गया है, तो उस अलग-अलग ढंग के छापने के तरीके से हमें पता चलेगा कि कैसे न्यूज़ बैलेंस बनाकर छापी जाती हैं। तो बेटा वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, यहाँ तक आपने वीडियो को ध्यान से सुनना है और लेसन को अच्छी तरह से समझना है। Okay students.